रब इश्वाही सद्री वायसर लियम्री वहल लुदतम लिसानी अप्रकॉलिया सामलेकॉम दॉक्सनिय वशीर हीर कंसल्टन डापिटलॉजस्ट एंसी ओफ डियाबिटीस चलिकिया डियाबिटीस की कॉंप्लिकेशन्स की जब बात करते हैं तो बहुत सारी ऐसी अलामात होती जिन से एक मरीज नावाकिफ होता है क्या आया यह बरतीवी शगर जहां हमने बहुत सारी कंप्लिकेशन्स का जिकर किया है वहीं कंप्लिकेशन्स बहुत ज्यादा मजीद कंप्लिकेट होके दूसरी चीज़ों को अफेक्ट करते हैं जैसे मैं आप से वीडियो में आप बता ऐसा infection है जो के skin के इलावा बहुत सारे जो कहना चाहिए कि membranes होती है जैसे कि आपके nook area हो गया या आपके बहुत सारे different organs को भी affect रहती है different parts को affect रहती है तो हम उस पर बात करेंगे जी हाँ आजम बात कर रहे हैं fungal infection की जो एक diabetic patient में क्यों होती है कैसे हो सकती है क्या क्या उसके किन किन तरीकों से ये अपने आपको present करती है और इसका क्या इलाज है और इससे कैसे बचा जा सकता है तो इस वीडियो को जरूर एंट देखिएगा ताकि आपके जहन में भी जो सवालात है जो queries unanswered हैं बाज अकात हमारे जहन में वह सवाल create ही नहीं हो पाता और हम confusion का ही शिकार रह जाते हैं तो जो अमीद है कि इससे आपको बहुत help में लेगी अगर वीडियो पसंदा है तो आगे जरूर शेयर कीज़ेगा चानल को सब्सक्राइब जाने कीज़ेगा जी हाँ fungal infection fungal infection जैसे के बहुत सारी हम कहना चाहिए के चाहे diabetes नहीं भी है तो fungal infection एक बड़ा commonist representation होती है कि skin involved हो रही है तो मुक्तलिफ तरीकों से मुक्तलिफ जगहों पे involvement होती है जिसमें सबसे ज़्यादा जो fungal infection की जगहें हैं वो आपके जिसम में मौझूद जितने भी फोल्स हैं फोल्स आपके जैसे के आपके armpit हो गए आपके जो है वो groin region हो गया आपके abdominal फोल्स हो गए तो जितने भी फोल्डड रीजिन है उसके इलावा आपके जो ये फोल्स के जो बीच में spaces होती है इन spaces के बीच में भी ये भी हमारे एक तरह से फोल्स ही कहलाते हैं जो के अमूमी तोर पे ऐसी जगह हैं जहां पसीना आता है और पसीना रह जाता है जम जाता है तो प्री स्किन पे या हमारे हाथों पसीना आ रहा है तो हम उसे खुश कर लेते हैं लेकिन ये जगहें ऐसी हैं जहां पर पसीना रह जाता है फैर जाता है और एक ऐसा environment क्रिये जो के फंगुस की ग्रोग को पर्ज़्श ज्यादा प्रोमोट करता है इसकी इलावा फंगल इंटक्शन किस तरीके से प्रäजय करता है कि मूँ में, मूँ में जो है वो सफेय पैचूंस बन जाते हैं जिसे oral thrush कहा जाता है इसके इलावा मुह में औरल फ्रश बहुत डिफरेंट तरीके से प्रिजेंट करता है जिसकी वज़ा से मसोडों में और गम में इंफ्लमेशन इंफेक्शन क्रिए हो जाते हैं जो के फंगस की वज़ा से होते हैं इसके इलावा जहां oral fresh की बात भी बिलकुल इसी तरीके से male and female यानि कि मर्द और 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 दोनों में genitals infection यानि कि private part के infections की fungus की वज़ा से हो जाते हैं सवाल ये है कि diabetes patients में क्यों होते हैं क्यों ये जादा high risk पर होते हैं तो high risk पर हो इसनी होते हैं क्योंकि diabetic patients में अगर sugar uncontrolled है तो they are at high risk for developing fungal infection इसके इलावा कि diabetic patient already complications का शिकार हो चुका है इसकी नसे मतासिर हो चुकी है उसकी शर्याने मतासिर हो चुकी है जिसम में जो पेगाम रसाई का जो निजाम होता है वो मतासिर है खुन की supply का निजाम मतासिर है तो ऐसी सुरतहाल भी fungus की growth को और जादा increase कर देती है जिसकी वजह से diabetic patient को मुखतलिफ इसन के infection हो जाते हैं एक जिकर मैंने आप लोगों से किया कि फंगल infection किस तरीके से present करता है तो फंगल infection में एक बहुत बड़ी चीज़ है कि शुगर के मरीजों के नाखों मतासिर होते हैं जिसे हम onico mycosis कहते हैं के जर्द, पीले और सक्त नेल्स जो हैं वो शुगर के मरीजों के फंगल infection की अजासे हो सकते हैं और फो जाते हैं जिस पे एक इंशाला detailed video हम बनाएंगे अभी overall बात ही हुई है के फंगल infection diabetic patient में क्यों हो सकता है इसको कैसे बचाया जा सकता है यकीनां इन तमाम trigger factors को अगर हम control करने शुगर्स अगर एक diabetic patient की control हो proper neuropathy की treatment हो जाए शर्याने जो हैं अगर मतासिर हो रही है तो इसके पीछे जाहरे sugars का बढ़तावा ratio होता है तो sugars और blood pressures को control के लिया जाए exercise अच्छी की जाए ताकि वजन अंडर control आए इसके इलावा और भी जो trigger factors है insulin resistance के जिसमें आपका lipid cholesterol levels है वो तमाम चीज़ें अगर normal हो जाती है तो आप pungal infection से अपने आपको बचा लेते हैं और ये चीज़ होने ही नहीं रगेते इसके इलावा एक बहुत important चीज़ जो diabetic patient में है कि आपके तमाम folded region जितने भी हैं जिसम में उनको neat and clean रखा जाए उनको खुश्क रखा जाए और एक हमेशा बात लेने के बाद एक साफ तावल से हर फोल को dry किया जाए ताकि वो आपके जिसम में जो trigger factors हैं उसकी वज़ा से fungal growth ना हो पाए तो hygienic environment को बहतर रखना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है diabetic patient में इसलिए हम कहते हैं कि आप खास तौर पे जब fungal infection पाउं का involvement होती है तो ये बहुत बड़ा खत्रा बन जाती है कि अगर इसको वहाँ control ना किया गया तो वह आगे पूरी टांग के जाया होने का भी सबब बन जाती है तो इस वीडियो बनाने का मकसद इस चीज़ की आगाही करनी थी कि अगर एक diabetic patient को जरा सा भी कोई infectivity नजर आती है तो instead of self treatment, instead of going कि हम just antibiotic ले लेंगे तो ठीक हो जाएगा या हम कोई क्रीम लगा लेंगे तो ठीक हो जाएगा या फार्मेसी पर जाके कहेंगे कि दाने की क्रीम दे दें से कहीं ज्यादा बहतर है अपने sugar levels को अससे किया जाए अपने तीन महीने का शगर अगर नहीं करवाया है तो पॉरन से बहतर करवाया जाए दोनों से मिलकर अपनी जो है वो इलाज शुरू किया जाए अगर आपने बहुत ऐसे से आप अंपच रहे हैं तो खुदारा ये चीज़े अलार्मिंग साइन होती है अगर किसी को इस तरह की infection स्टार्ट हो चुके हैं तो यकीनन उसकी treatment plan में dermatologist का involved होना और proper किसम की anti-fungal cream का इस्तमाल और बाज वकाट सिवियर infection में anti-fungal की tablets का इस्तमाल भी यानि के मूँ से खाने वाली दवाईया भी इस्तमाल की जाती है अलब इन किसम की बगेर असिस की antibiotics का इस्तमाल ना सिर्फ ये के नुक्सान दे साबित हो सकता है बलके immune system को मजीद compromise करके मजीद fungus को growth में और help कर सकता है जिसकी वज़ा से मामला सिर्फ पर सिर्फ खराब होता है तो self treatment से avoid कीजिए डॉक्टर से consult कीजिए diabetes telecare का platform आप लिगों के लिए हमेशा खुला है है रखिगा आप